दोस्तों, corner wale gale me chaura lace ko lagane ka asaan tarika आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो सबसे पहले हमने गले की कटिंग कर लिया हुआ है, पेपर स्ट्रिप पे हमने गले की कटिंग कर लिया और कपड़े पे भी हमने उसकी कटिंग कर लिया हुआ है। तो अब क्या करना है हमें, जो इसका एक्स्ट्रा कपड़ा होता है, जो यूज़ रफ यूज़ के लिए कपड़ा होता है, उसको हम इसके गले पे बिठाने के लिए कट कर लेंगे और उसके बाद इसके अंदर वाली साइड से हम इसको अटैच कर लेंगे सिलाई के थ्रू। तो यहाँ पे हम उसको एक्स्ट्रा कपड़े पे जो पेपर स्ट्रिप पे हमने गले कट किया था उसको यहाँ पे अटैच कर लेते हैं। इसको अटैच करने के बाद जो एक्स्ट्रा मार्जिन कपड़े का है हमारा, उसको हम कट कर लेंगे। जितना ज़रूरत हमें उसको मोड़ने का है उतना रखेंगे और एक्स्ट्रा वाले कपड़े को हम वहाँ से कट कर लेंगे। उसके बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा हमने उसको मोड़ने के लिए रखा है उसको इस तरह से वहाँ से स्टिच करके उसको अटैच कर लेंगे। तो अब आप देख सकते हैं कि ये जो हमारा पेपर स्ट्रिप लग रहा है वो रेडी हो चुका है। उसके बाद हम जो क्लॉथ है उस पर उसको अटैच करेंगे। ये लेस हमने पहले से यहाँ पे स्ट्रेट वाला lace attach किया हुआ है। इसी तरह से अब उसको अटैच करने के लिए जो corner पे हमें बिठाना है तो सबसे पहले गला रेडी करना होगा। उसके बाद हम आपको लेस को अटैच करके बताएंगे। और corner पे जो कोना बनाते हैं वही हमारा सबसे मेन यहाँ इस वीडियो का टॉपिक है कि कोना को कैसे बनाते हैं।
तो हमने पेपर स्ट्रिप को गले से यहाँ पे अटैच कर लिया है। उसके बाद इसको हम आयरन से साफ़ कर लेंगे और उसको एक स्टिच लगा के अटैच कर लेंगे। उसके बाद अब हमारी बारी आती है lace lagane की। तो सबसे पहले हम लेस को इस तरह से हम अटैच करना स्टार्ट करेंगे और जब corner पे हम पहुँचने वाले होंगे उससे पहले हम उसे मशीन को रोक लेंगे वहाँ पे, नीडल को नीचे की तरफ डाल के। और ये देखिए इस तरह से अंदर की तरफ जो आपका लेस होगा उसको जिस corner पे आपको बिठाना उस साइड पे अंदर की तरफ कब लेस को धकेलना है और उतना धकेलना है ताकि इस तरफ जो corner है वो आपका पॉइंट बने। तो उतने ही धकेलना है, ज़्यादा नहीं। ज़्यादा धकेलेंगे तो फिर वहाँ पे corner नहीं बनेगा। जैसे अभी हम स्टिच को लेकर गए हैं वहाँ पे सुई को इस तरह से, तो जहाँ पे भी जो भी corner होगा वहाँ पे हमें उस साइड से आ, अंदर की तरफ और भी लेस को धकेलना होता है इस तरह से। ये देखिए अंदर की तरफ मैं वहाँ पे धकेल रहा हूँ और इतना ही धकेलना है जितना कि इस तरफ corner बन जाए। ये देखिए इस तरह से पॉइंट बनेगा यहाँ पर। तो इस तरह से आपको अंदर की तरफ लेस को थोड़ा सा धकेलना होता है, उतना ही धकेलना है जितना कि यहाँ पे आपको पॉइंट बन के सामने आ जाए, ठीक है। अब हम आपको थर्ड वाले corner में भी दिखाएंगे कि किस तरह से करते हैं। ये जो corner होता है ना, corner के पास हमें अंदर की तरफ थोड़ा सा पुश करना होता है लेस को और उतना ही पुश करना है जितना कि बाहर वाले साइड पे आपका पॉइंट बने, ठीक है। तो इस तरह से आप आसानी से लगा लेंगे और इसको लगाने के बाद फिर हम क्या करेंगे, बाहर वाले साइड पे स्टिच लगा के इसे अटैच कर लेंगे, ठीक है। तो ये दो वाले corner पे हमने स्टिच के साथ साथ उसको बिठा लिया था, लेकिन थर्ड वाले corner पे हमने मिस कर दिया था। तो अभी जो हम स्टिच लेकर जाएंगे वहाँ पर तो उसको वहाँ पे एक साथ में अटैच कर लेंगे। जैसे कि वो दोनों हमारा कंप्लीट था, अब ये थर्ड वाला corner हमने मिस कर दिया था, तो यहाँ पे corner पे आएंगे पॉइंट पे, फिर अंदर की तरफ उसको सिलाई से ले जाके अटैच कर लेंगे और फिर वहाँ से वापस आके बाहर वाले सिलाई पर अटैच कर लेंगे। तो इस तरह से आप आसानी से किसी भी corner वाले गले पे लेस को बिठा सकते हैं और आसान तरीके से लगा सकते हैं और फिनिशिंग के साथ देख सकते हैं आप कि इस तरह से आप किसी भी corner वाले गले पे तीन कोना हो, चार कोना हो या पाँच कोना हो, इस तरह से लगा सकते हैं आप।